In the end, it doesn't even matter. I had to fall.
Hello friends, exam Guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की वीडियो हमारी क्लास टेंथ चैप्टर फर्स्ट रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे जो कि आपके 2020-21 एग्जाम के लिए हैं। आपको पता है बहुत सारे टॉपिक्स कर चुके हैं चैप्टर वाइज, और चैप्टर भी कुछ कर चुके हैं सिलेबस के, ठीक है। ये जो कोविड नाइन्टीन पैंडमिक चल रही है इसकी वजह से, तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिर्फ वही कराएंगे। बाकी का कचरा जितना भी है मैंने इस वीडियो में नहीं रखा है, सब निकाल दिया है, ठीक है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फिर स्टार्ट करने से पहले जो भी वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला, जैसे कि आपको पता ही है टॉपिक क्या क्या दे रखा है, रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार जैसे संयोजन, वियोजन, विस्थापन, द्विस्थापन, अवक्षेपण, उदासीकरण, उपचयन और अपचयन। बस इतने ही टॉपिक आपको करने हैं फर्स्ट चैप्टर में, और आपको कोई कचरा नहीं करना है। तीन नंबर का आपका रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार में से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। मैं आपको साथ ही साथ बताऊंगा भी कौन सा कितने मार्क्स का आएगा। तो ये तीन नंबर का टॉपिक चलता है, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, संयोजन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं जिसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। सिंपल लैंग्वेज में आपको बताया गया है, बहुत ही सिंपली वे में, ठीक है। जैसे carbon plus oxygen is equal to carbon dioxide. Next है वियोजन अभिक्रिया, जिसे डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहते हैं। इस अभिक्रिया में एकल अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद में बदल जाता है और इसके तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। पहला उष्मा वियोजन, दूसरा है आपका विद्युत वियोजन और तीसरा है प्रकाशीय वियोजन, ठीक है। तो आइए बताता हूँ मैं आपको। सबसे पहले उष्मा वियोजन। उष्मा वियोजन का मतलब होता है उष्मा द्वारा किया गया वियोजन उष्मा वियोजन कहलाता है। यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें हीट के द्वारा, उष्मा के द्वारा वो दो भागों में विभाजित हो जाता है। जैसे C A O three, C A O plus C O two, ठीक है। सी ए ओ आपका होता है बिना बुझा हुआ चूना और सी ओ टू आपका कार्बन डाइऑक्साइड। अगर आप इंग्लिश मीडियम में हैं तो आप इंग्लिश मीडियम को वीडियो देखना चाहते हैं तो उसको आप प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं मेरा चैनल पे, वहाँ पे लिखा होगा science class tenth English medium, ठीक है। और बाकी की वीडियो मैथमेटिक्स के देखने के लिए भी आप देख सकते हैं। आपके हर एक सब्जेक्ट की क्लास टेंथ ट्वेल्थ वीडियो बनाई जाएगी, अपलोड करी जाएगी, जितनी हो चुकी है आप वो देख लें, बाकी की ओर होती रहेंगी, ठीक है। बस जुड़े रहिएगा हमसे। चलिए आगे है आपका विद्युत वियोजन, ठीक है। विद्युत ऐसे भी लिखते हैं, विद्युत वियोजन क्या है? विद्युत धारा प्रभावित होने पर जो वियोजन होता है उसे विद्युत वियोजन कहते हैं, यानी इलेक्ट्रिक करंट के थ्रू क्या करते हैं, उसको डिकम्पोज किया जाता है, जैसे टू एच टू ओ बराबर two H two plus O two. उसके बाद एक होता है प्रकाशीय वियोजन। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होने वाले रिएक्शन जो होते हैं, ऐसे विक्रिया जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होकर दो टुकड़ों में विभाजित हो जाता है उसे प्रकाशीय वियोजन कहते हैं, जैसे two A G C L, two A G plus C L two. अब इसके प्रभाव की बात करें, सफ़ा, सफ़ेद रंग का सिल्वर क्लोराइड सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में धूसर रंग का बदल जाता है और इस अभिक्रिया का प्रयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी में होता है, ब्लैक एंड वाइट। बात करें विस्थापन अभिक्रिया, तो आप विस्थापन अभिक्रिया देख ही रहे हैं कौन सी होती है, जिसे कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इस अभिक्रिया में अधिक अभिक्रियाशील तत्व अपने से कम अभिक्रियाशील तत्व को विस्थापित कर देता है। उदाहरण के लिए आयरन और कॉपर, आप देख सकते हैं जो आयरन है कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा, क्योंकि आयरन जो होता है कॉपर से अधिक अभिक्रियाशील होता है, जो आपने रिएक्टिव सीरीज पढ़ी होगी थर्ड चैप्टर में, वही सोडियम, ठीक है, पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम। आगे देखिए तो क्या है, कॉपर सल्फेट के नीले विलयन का रंग आयरन सल्फेट के निर्माण के कारण हरा हो जाता है और लोहे पर भूरे रंग की कॉपर की परत चढ़ जाती है, जिसे हम जंग लगना कहते हैं। नेक्स्ट है मोस्ट इंपोर्टेंट, ये दो नंबर का टॉपिक है, कौन सा आपका अपचयन उपचयन। उससे पहले हम द्विविस्थापन पढ़ लेते हैं, यानी कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इस अभिक्रिया में उत्पाद का निर्माण दो या दो से अधिक आयनों के आदान प्रदान से होता है, यानी कि आपस में इंटरचेंज कर लेते हैं। इंटरचेंज कैसे, सोडियम जो होगा बेरियम की जगह आ जाएगा और बेरियम जो होगा सोडियम की जगह आ जाएगा। देख लीजिए आप, शुरू में एन ए था तो लास्ट में चला गया और लास्ट में बी ए था तो शुरू में आ गया। बेरी क्या होता है, बेरियम सल्फेट के सफ़ेद अवक्षेप का निर्माण होता है, इसलिए इस अभिक्रिया को अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। इस रिएक्शन में क्या होता है, सफ़ेद कलर का अवक्षेप निकलता है, इसी वजह से इसको अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। अगला है दो नंबर का इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपका भी जो मॉक टेस्ट हो रहे थे उसमें भी आया था, अपचयन और उपचयन और रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है। अपचयन की बात करें, अभिकारक में ऑक्सीजन का जुड़ना या हाइड्रोजन का कम होना, ऑक्सीजन जुड़े या हाइड्रोजन कम हो तो उसे कहते हैं अपचयन। और अगर बात करें उपचयन की, तो उपचयन क्या होता है, जिसमें इसका उल्टा हो, यानी कि अपचयन वो होता है जिसमें हाइड्रोजन जुड़े और ऑक्सीजन कम हो। देखो यहाँ कार्बन था, यहाँ आकर के ऑक्सीजन जुड़ गया तो ये आपका उपचयन था, यहाँ ऑक्सीजन था, यहाँ ऑक्सीजन कम हो गया तो ये आपका क्या है, अपचयन है। इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन अपचयित होकर कॉपर ऑक्साइड की अपचयित हो जाता है और सी यू ओ उपचायक है जो एच टू को अपचायक कर देता है, हटा देता है।
अब इंपॉर्टेंट आ जाती है, इस अभिक्रिया के अपचयन उपचयन दोनों होता है, इसलिए इसको अपचयन उपचयन या रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है? जहाँ पर ये दोनों एक साथ होना वो रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। एग्जाम्पल दूँ, देखिए इस रिएक्शन को देखो आप, इसमें क्या था, ऑक्सीजन था, ऑक्सीजन यहाँ हट गया, यानी ये ऑक्सीजन की कमी हो गई है, तो हम बोलेंगे अपचयन हुआ है। पर यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ ऑक्सीजन नहीं था, आगे देखा तो ऑक्सीजन आ गया, ये आपका ऑक्सीजन जुड़ गया, इसलिए अपचयन हो गया है। तो इसी इक्वेशन में, इस रिएक्शन में आपको दोनों एक साथ देखने को मिला, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ये कौन सी अभिक्रिया है, रेडॉक्स अभिक्रिया है। तो फ्रेंड्स ये सारे टॉपिक थे, पांचों आज हमने पढ़ लिए हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, यही तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप यही तीन कर लेना तो भी आपके लिए काफ़ी है। समझ रहे हो, ये क्विक रिवीजन है आपकी। जैसे क्या है, ये आपके दो नंबर के हैं, ये भी दो नंबर का है और तीसरा क्वेश्चन आपका तीन नंबर का है। क्या है, कारण बताइए कि लोहे कॉपर को कॉपर सल्फेट के विलयन से विस्थापित कर देता है। मैंने बताया था कि जो आयरन होता है वो मोर रिएक्टिव होता है, इसीलिए उसको क्या करता है, डिस्प्लेस कर देता है। जो आयरन है कॉपर से अधिक क्रियाशील है, इसी वजह से वो क्या करता है, कॉपर को विस्थापित कर देता है। अगला है, सिल्वर क्लोराइड को गहरे रंग की बोतल में भंडारित क्यों किया जाता है? क्योंकि वो क्या होता है, सनलाइट के साथ रिएक्शन करती है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है, इसलिए उसको क्या करते हैं, डार्क बोतल में डालते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चंस थे। आई होप आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे और जितने भी मैंने ऊपर टॉपिक पढ़ाए हैं आप इसकी क्या करेंगे, अच्छी खासी प्रैक्टिस कर लेंगे। आपका इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ मुझे नहीं लगता कि एग्ज़ाम में आना चाहिए इस चैप्टर से, इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक थे। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। बाकी की वीडियो देखने के लिए आप वीडियो को क्या करेंगे, आई मीन प्लेलिस्ट जाएंगे, वहाँ आप जा कर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर अगले चैप्टर के साथ। रखते हैं आज की वीडियो को यहीं। Good day, bye bye, have a nice day.